संस्कृत कहानियों की श्रेंखला वातायनम वातायनम में आज सुनते हैं ये कारिक्रम शेष्ट समाधानम पुराने समय की बात है एक सुन्दर आश्रम था आश्रम के चारू और सुन्दर सुन्दर उद्यान थे उद्यान में अनेक प्रकार की पश और पक्षी रहते थे आश्रम की सुन्दरता को देख कर एक ब्रम्भचारी बोला आहाहाहाहा विशालह सरोवरह सरोवरे नाना विदा पक्षिना कूजन्ती सुन्दरम द्रिश्यम आहाहाहा अस्मान आनन्दयती अहो प्रातह कालह संजातह मुने संध्या वेला इयम तदर्खं पुष्पानी चे तब्यान अहो वामता इयम गोशाला अस्तु तद्रैवु चलाम गोशेवाम चा करिश्यामी भो मुने इमानी पुष्पानी स्वी करोतु साधो कन्याई साधो भवतु संध्या वंदनम समाप्य आगच्छामे तावत यूयम अपी दैनिक कार्यम संपादयात मुनिवर कश्चन राजा आश्रमम प्रविष्टह प्रवेशय शीग्रम प्रवेशय यथा आदिशती भवान राजन इतो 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 भवान मुनिवर प्रणमामी कल्यानमस्तु आगच्छ उपविषर पई राजन किम सर्वम कुशलम मुनिवर भवताम कृपया सर्वम कुशलमस्ती किन्तु मम केचन प्रश्णाह संती सानन्दम वदतु कह समयह श्रेश्ठाह कह पुरुषह श्रेश्ठाह किम कर्म श्रेश्ठाम वदतु वदतु भवान रिशिह मम प्रश्णान उत्तर तुम नेच्छती अतह एदानी मया प्रतिगंतव्यम अपने तीन प्रश्णों को लेकर राजा मुनी की आश्रम में गया था राजा के पूछने पर मुनी ने राजा के किसी प्रश्ण का उत्तर नहीं दिया एक घायल व्यक्ति को देखकर राजा बोला भगवन जनोयम महतीम वेदना मनुभवते तस्यों पचारे अहमपी सहाईयम करतु मिच्छामे शोभणम करो तु आश्रम में राजा आए हुए घायल व्यक्ति का उपचार करने लग जाते राजा की निरंतर सेवा से अस्वस्थ व्यक्ति पूल रूपेन स्वस्थ हो जाता है तब राजा उस व्यक्ति से पूछता है भवान कथम एताद्रिशीम दशाम प्राप्त है मया केना पि प्रकारेन क्रोधा विष्टेन राजे इवहं तब्यह आसीद एवं? एवं किन्तु मद्विचारस्य प्रकाशनात राजपुरुशाह मामबद्ध्वा अतारयन येनकेन प्रकारेन तन्मुक्ताह आश्रमं आगतोस्मी अधुना भवतो व्यवहारेनमे क्रोधाह शांताह साधु शंतव्योहं भो राजन मन्य भवताम त्रयानाम प्रश्णानाम समाधानम अस्य परिवर्तित मानसस्य जनस्य सेवयाईव संजातम आम रिशिवर यतोही अयमेव श्रेष्ठह समय यत्रमानव परोपकारे कस्मिन नपि कर्मनि समलगना समीची नमुक्तम भवता कस्यापि सहायताम कामय मानः पुरुषह वश्रेष्ठह साधु ज्यातम मया अपिचा सेवा वश्रेष्ठम कर्म येन ह्रिदय परिवरतानों मपिसंजायते आम अवगतम मया अतितराम उपकृतोस में प्रणमामी कल्यान मस्तु कल्यान मस्तु कल्यान मस्तु आम कृतग्योस में प्यारे बच्चो आपने सुना अपने तीन प्रश्णों को लेकर राजा मुनी के आश्रम में गया था राजा के पूछने पर मुनी ने राजा के किसी प्रश्ण का उत्तर सीधे नहीं दिया राजा ने जब घायल व्यक्ति की सेवा की और घायल व्यक्ति स्वस्थ हो गया तब मुनी ने प्रसनता पूरवक राजा से कहा राजन वही व्यक्ति स्रेष्ठ है जो दूसरे की सहायता के लिए सन्नध रहता है और सेवा कर्म ही सर्वश्रेष्ठ कर्म है और जिस समय मनुष्य परोपकार के किसी कार्य में सल्लगन होता है, वही समय श्रेष्ठ होता है। इस तरह राजा को उसके तीनों परश्णों के उत्तर देकर मुनी ने उसको संतुष्ठ कर दिया। श्रेष्ठ समधानम अभी आप सुन रहे थे ये कारेकरम। बटिलेंगलिंडो और शानमुक्सीम, निर्माण सहयोग, विमलीष चौदरी और गीतिका उनियाल, निर्माण, निर्देशन और ध्वनिसंपादन, वंधना अरिमर्दन, तथा प्रस्तोती, CIET, NCERT